नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel Netizen Tutor पर स्वागत है। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं UPSSSC JE 2016 result से जुड़ी अपडेट के बारे में। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो किसी भी एग्ज़ाम से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए आप हमारा चैनल Netizen Tutor सब्सक्राइब कर हमारे साथ जुड़ सकते हैं। साथ ही दोस्तों, आप किसी भी अदर वैकेंसी की तैयारी कर रहे हैं, railway, SSC, UPSSSC, banking, किसी भी एग्ज़ाम से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए आप हमारा चैनल Netizen Tutor सब्सक्राइब कर हमारे साथ जुड़ सकते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर जेई 2016 रिज़ल्ट से जुड़ी एक बहुत बड़ी अपडेट सामने आई है। जी हाँ, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि जेई 2018 की जो आंसर की है वो आपकी जारी हो गई है। अब इसके बाद अगर हम बात करें आपके 2016 के रिज़ल्ट की, तो इसका जो रिज़ल्ट है दोस्तों वो आपको जून के मंथ में देखने को मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, इसी मंथ में आपको ये रिज़ल्ट देखने को मिलने वाला है। और एक और गुड न्यूज़ आप सभी के लिए ये है कि इसकी जो कट ऑफ है उसमें ज़्यादा इंक्रीमेंट नहीं होगा। जो आपकी डीवी की कट ऑफ गई थी उससे अगर आपके प्लस थ्री या प्लस फोर मार्क्स ज़्यादा हैं तो यहाँ पर आपका जो सिलेक्शन है बिल्कुल फाइनलाइज है, आपका सिलेक्शन फाइनल हो जाएगा। सेकेंडली दोस्तों, अगर हम बात करें जेई 2018 के रिज़ल्ट की, तो 18 का जो रिज़ल्ट है दोस्तों उसमें थोड़ा आपको डिले देखने को मिल सकता है। साथ ही लास्ट टाइम जो काफ़ी काफ़ी लोग आइडिया लगा रहे थे कि आपकी जेई के रिज़ल्ट से पहले फॉरेस्ट गार्ड का रिज़ल्ट जारी हो सकता है, तो दोस्तों ऐसा कुछ नहीं होने वाला। डायरेक्टली आपका जेई का रिज़ल्ट पहले जारी होगा, उसके बाद आपका फॉरेस्ट गार्ड का रिज़ल्ट जारी किया जाएगा। तो जो भी जेई जो भी कैंडिडेट्स जेई 2016 के रिज़ल्ट का इंतज़ार कर रहे थे उन सभी के लिए गुड न्यूज़ यही है कि इसी मंथ में आपका रिज़ल्ट जारी होने वाला है और वो कभी भी जारी हो सकता है। जी हाँ दोस्तों, ये रिपोर्ट बिल्कुल आयोग के द्वारा दी गई है कि आपका जो रिज़ल्ट है इसी मंथ में जारी किया जाएगा। Because जैसे कि आप सभी जानते हैं कि जेई का एग्ज़ाम हो गया है, 18 का री एग्ज़ाम, अब इसके बाद आंसर की भी जारी हो गई है, यानी UPSSSC smooth तरीके से अपना वर्क कर रही है स्मूथली। साथ ही आपका जो रिज़ल्ट है वो काफ़ी जल्दी आने के पूरे पूरे चांसेस हैं। बाकी दोस्तों, आप रिज़ल्ट के लिए इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर अपडेटेड रहें और जैसे ही रिज़ल्ट आएगा हम आपको तुरंत इन्फॉर्म करेंगे। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में एक न्यू अपडेट के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इसी प्रकार की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए हमारा चैनल Netizen Tutor सब्सक्राइब कर हमारे साथ जुड़ सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।